आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत चोटा सा मेसेज आज मैं आपको कराने वाला हूं डिफरेंस बिट्वीन रोस्टिंग और काल्सिनेशन यह मेटल्स और नॉन मेटल्स का बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है यह एक्जाम में बोर्ड के भी एक्जाम में पूछी देफिनेशन की तो यही डिफरेंस है तो बच्चे ने का सर आप एक चीज़ देखो दिस इज ऑक्सीजन ऑक्सीजन को केमिस्ट्री में बोलते हैं एर तो पहली दिफिनेशन होगी वोगी दा प्रॉसेस औफ हीटिंग अप्रॉसेस औफ हीटिंग एन ओर इन प्रेजन्स औ अगर ध्यान से देखो तो बच्चा गएगा वैसे तो यहां पर सिर्फ हीट है और कोई एर नहीं दी गई तो बच्चा बोलेगा the process बात करो मेरे साथ of heating and or in absence of air is called calcination अब दूसरा point कहां से लाओं तो बच्चा बोलेगा सर ध्यान से देखो यह एक sulfide हो रहा है और यह एक carbonate हो रहा है तो second point भी मिल गया it is done for sulfide ores only और इसमें लिखोगे it is done for carbonate ores only the process of heating and or in the presence of air is roasting in the absence of air is calcination वो sulfide ores के लिए किया जाता है यह carbonate ores के लिए किया जाता है बच्चे से मने का यार एक point और मिल जाए तो मजा आ जाए तो बच्चे ने का सर मिलेगा जरूर मिलेगा यह देखो यहाँ sulfur dioxide निकल रही है यहाँ पर carbon dioxide निकल रही है यही आपका अगला point है sir the by product या by product ना लिखे आप लिखो sulfur dioxide is released in roasting और यहाँ पर लिखोगे carbon dioxide is released during calcination is released during calcination यह दोनो का difference जरा ध्यान से देख लेना this is the difference between roasting and calcination मात्र तीन मिनट के अंदर हमने यह कर लिया roasting वाली कुछ factories थी जो ताज मेल के पास थी ताज मेल के पास थी उनमें से sulfur dioxide निकलती थी जिससे ताज मेल की ऊपर की layer पे हलका हलका सा dark किश सा color आ रहा था तो उन्होंने वहां से उन factories को remove करा दिया था यह value based question में भी आपसे पूछा जा सकता है प्यार से महबबत से हमने difference कर लिया between roasting and calcination अगर समझ आया हो तो जै मता दी नहीं आया हो तो एक बार और देख लेना समझ आ जाएगा फिलाल कि लिए समीर सर इस सेंगी गुटबाइ गद्लेस अल जै मता दी